नमस्कार, मैं chief editor Athar Hussain anti corruption से आपका Anti Corruption India news में स्वागत है। आज मैं पुलिस कमिश्नर ऑफिस में हूँ और यहाँ पे मैं देख रहा हूँ काफ़ी पीड़ित आए हुए हैं, विभिन्न थानों के प्रकरण आ रहे हैं। आज जो प्रकरण मेरे बीच में है, मैं जानकारी करता हूँ इस पीड़िता पीड़िता के क्या मामला हैं और किस क्या प्रकरण है, मैं जानकारी कर लेता हूँ। आपका क्या नाम है?
ऑलिव।
मैडम, आप यहाँ पे कमिश्नर ऑफिस आप आई हैं, आपका क्या प्रकरण है, क्या मामला है?
अखिलेश शुक्ला करके एक व्यक्ति है जिनका बेटा मेरे स्कूल में पढ़ता है। अखिलेश शुक्ला बेटे की पेरेंट्स मीटिंग में मिलने के बहाने बहुत बहुत घंटों बैठे रहते। मैंने जब उनकी शिकायत करने की कोशिश करी, कई बार ये रिपीट हुआ, बहुत टाइम से हमारे पीछे पड़े हुए थे।
हम्म।
जब मैंने अपने हस्बैंड से या प्रिंसिपल से शिकायत करने की कोशिश करी तो उल्टा मेरे ऊपर मुकदमा झूठा करवा दिया कि धर्मांतरण करवाना मांगते। मैं बीस साल से पढ़ा रही हूँ, स्कूल पचहत्तर सालों से है।
आप क्रिश्चियन हैं?
जी।
वो लड़का कौन है?
वो लड़का ब्राह्मण है।
ब्राह्मण है। तो वो उसका इंटेंशन क्या है, वो आपसे क्या चाहता है, क्यों आपको हरेसमेंट कर रहा है?
केवल एक ही और एक इंटेंशन है, जो पैसे लेना, एक्सटॉर्शन का, और कोई इंटेंशन नहीं है। वो जानते हैं कि स्कूल एक बड़ा इंस्टीट्यूशन है कि कैसे पैसे, तो धीमे धीमे एक एक करके सारे स्कूल के टीचरों पे एफआईआर करते जा रहे हैं, जिससे हम लोग परेशान हो गए। हमारा घर से निकलना सब बाहर सब बंद हो गया, इतना हम लोगों को हैरेस कर लिया है मेंटली।
क्या नाम बताया आपने?
ऑलिव।
नहीं, उस जो आपको शोषण कर रहा है आपका, जो आपको परेशान कर रहा है, उसका नाम क्या है?
अखिलेश शुक्ला है, जो कि शुक्लागंज के निवासी हैं।
ये इनका कहना है कोई अखिलेश शुक्ला नाम का व्यक्ति है जो इनको टॉर्चर परेशान कर रहा है, जिस तरह ये पीड़ित परेशान है और उसकी शिकायत लेकर आज यहाँ कमिश्नर ऑफिस आप आई हैं और कमिश्नर साहब को अवगत करा रही है प्रकरण को। आपने कमिश्नर साहब को प्रकरण अपना अवगत कराया, उन्होंने क्या आश्वासन दिया आपको?
अभी हम आज कमिश्नर से नहीं मिल के मिल पाई हूँ और इसकी जांच चल रही है। जो एफआईआर हुई है मैंने उनके ऊपर करी है, उसकी अभी जांच चल रही है। लेकिन
तो आप कह रही हैं एफ आई आर इस प्रकरण में हो चुकी है, किस थाने में एफ आई आर हुई है और किन धाराओं में हुई है?
कैंट थाने में हुई है और तीन सौ चौवन लगी, जो कि मेरे मुझे बहुत परेशान करना, हर जगह जाना, गंदे गंदे comment करना, बैठे रहना, स्कूल में आके परेशान करना, गंदे गंदे मैसेज भेजना।
जिस तरह इनका कहना है, वो जो इनके केस का आरोपी है वो जिस तरह इनको टॉर्चर परेशान कर रहा है, इनको गंदे गंदे मैसेज भेज रहा है और इस तरह से इनका शोषण कर रहा है, और उसके लिए मैं भी अपने चैनल के माध्यम से यहाँ के आला अधिकारियों को अवगत कराऊंगा ताकि संज्ञान लें और उनको न्याय मिले। मैं देख रहा हूँ साथ में एक साहब और उनसे ही बात करता हूँ। आपके क्या नाम है?
रोहित।
रोहित जी, आपके साथ ये महिलाएं हैं, आपके कौन है?
ये मेरी पत्नी है।
आप, आपको क्या नॉलेज में, आपके क्या जानकारी है इनके प्रकरण की, आप क्या एक्शन करवा रहे हैं?
हम बस यही पुलिसकर्मियों से यही दुआ करते हैं कि ये, ये जो जांच है वो निष्पक्ष जांच हो और सच्चाई बाहर लेके आए, बस इतना ही हम चाहते हैं। हम नहीं चाहते कि मेरी तरफ से हो या उसकी तरफ से हो, सच्चाई बाहर आनी चाहिए बस।
इनका कहना है कि सच्चाई की तह तक पहुंचना चाहता हूं, जो रियलिटी हो सामने आए और दोषी जो है इस केस का वो जेल जाए। और मैं देख रहा हूं महिला जो बड़ी भयभीत हैं, डरी हुई हैं और रो रही हैं, कुछ बताना चाहेंगे और मेरे चैनल के माध्यम से मैं आपकी बात को यहाँ के आला अधिकारियों को अवगत कराऊंगा, यहाँ तक कि मुख्यमंत्री तक पहुँचाऊंगा। आप क्या कहना चाहेंगी?
सर बस हम लोगों को न्याय दिला दीजिए, क्योंकि इस आदमी ने हम लोगों का घर से निकलना मुश्किल हो गया। कभी मेरे 12 साल के बेटे को फ़ोन करना, करता है, डराता है, और कभी अलग-अलग नंबरों से हम लोगों को फ़ोन करना। मैं जहाँ भी जाती हूँ वहाँ कोई ना कोई बैठा रहता है जो मुझे कमेंट करता है। हम लोग का घर से निकलना मुश्किल हो गया पूरे शहर में। कभी मेरी फ़ोटोज़ मीडिया में दिखा रहा है, कभी ट्विटर पे डाल देते हैं, पर्सनल फ़ोटोज़ मेरी हर जगह वायरल कर रहा है। मुझे बहुत ज़्यादा परेशान कर दिया, बस मुझे न्याय दिला दीजिए।
ये न्याय की गुहार लगा रही है। इनका कहना है कि मैं न्याय के लिए ज़्यादा भटक रही हूँ, लेकिन मुझे न्याय नहीं मिला अभी, और वो शख्स इनको परेशान कर रहा है। जैसा कि एक कहावत है, अच्छे को बुरा साबित करना दुनिया की पुरानी आदत है। जिस तरह एक फैमिली, एक शरीफ फैमिली, सम्मानित फैमिली को इस तरह से दबंगों द्वारा परेशान किया जा रहा है, और मैं भी इससे अपने चैनल के माध्यम से इसको संज्ञान लेकर यहाँ के मुख्यमंत्री को अवगत कराऊंगा ताकि अविलंब कार्रवाई हो और वो जेल जाए। और कुछ बताना चाहेंगे हमारे चैनल के माध्यम से?
हम इतना ही कहना चाहेंगे कि हम लोग की हिस्ट्री भी चेक कर ली जाए, हमारी, हमारी वाइफ की, जब से जितने साल पहले से भी हम लोग की हिस्ट्री देखनी चाहे वो प्लीज़ चेक करें, और अखिलेश शुक्ला की भी हिस्ट्री चेक करी जाए, उसके बाद ही कोई निर्णय लिया जाए।
इनका कहना है कि हमारी हिस्ट्री मालूम कर लें और अखिलेश शुक्ला जो इस केस का आरोपी है उसकी भी जानकारी कर ली जाए और फिर उस पर एक्शन हो। और अगली अपडेट में किसी नया प्रकरण से अवगत कराएंगे। जब तक कि राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय खबरों से बने रहिए anti corruption India news के साथ। मैं chief editor Athar Hussain anti corruption से नमस्कार, जय हिंद।